दूस्वों, IPL 2024 का आज 57 मुकाबला संडाइदस हैदराबाद बनाम लखनो सुपजंस के बीचे खेला गया और इस मुकाबले में लखनो सुपजंस को संडाइदस हैदराबाद ने हरा कर पोइंच टेबल में कई बड़े बदलाओ कर दिये जहाँ संडाइदस हैदराबाद पोइंच टेबल में तीसरे अस्तान पर पहुँच चुकी है तो वहीं लखनो सुपजंस को पोइंच टेबल में काफी बड़ा नुकसान हुआ है तो ऐसे में पोइंच टेबल में कौन सी टीम किस अस्तान पर है कितने पोइंट के साथ और यह से प्ले ओफ में कॉलिफाइ करने गले अप किस टीम को कितने मैच और जीतने होंगे इस यूड़े में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है तो दूस्तो वीडियो रहने वाली है काफी जादा इंपॉर्टन वीडियो में अंतता को बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए तो आएए चलो वीडियो श्टार्ट करते हैं तो दूस्तो आई पील दो हजार चौबीस में 57 मैचों के बाद जो टीम पोइंच टेबल में सबसे आकरी यानि की दसवे अस्तान पर है वो है शुबमनगिल की कपतानी वाली टीम और आई पील दो हजार बाइस की चेंपियन गुजरात टाइटन गुजरात टाइटन जो अब तक 11 मैच खिलिए और इन 11 मैचों में से 7 मैच में हार का सामना करना बढ़ा है चार मैचों में इस टीम ने जीत दर्जिक की है गुजरात टाइटन के पास से टोटल 8 पोइंट है नेट रन रेट जो इस टीम का माइनेस 1.32 2-0 जो कि सबी टीमों से सबसे ज़्यादा खराब इस टीम का नेट रन रेट है अब इस टीम को 3 मैच और खिले और आने वले इन 3 के 3 मैच में गुजरात टाइटन को जीत हासिल करने होगी साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट जो काफी ज़्यादा बहतरीन करना होग और इन बागी अधर टीमों पर पूरी तरह से डिपन रहना होगा प्ले ओफ में कौलिफाइक कर निकले गुजरात टाइटन का अगला मुकाबला 10 में को चिननी सुपर किंग के खिला खेला जाएगा टेबल में 90 अस्तान पर है IPL में 5 बार की चेंपियन और हार्दिक पंड में इस टीम ने जीत दर्जिक की है मुंबई इंडियन के पास टोडल आठ पॉइंट है ने डरने जो है माइनच 0.212 है जो की थोड़ा खराब है अभी इस टीम को दो मैच और खेले और अगर आने वले इन दो के दोनों मैच में मुंबई इंडियन जीत हासिल कर लेती है त लोग가 पोइंस्टेबल में आठवे अस्तान पर है सैम करणु की कप्तानी वाले टीम पंजाब किंग पंजाब किंग जो अब तक 11 मैच खेली है इन 11 मैचों मेंpected साथ मैचों में हार का सामना करना पड़ा है जबकि 4 मैचों में इस टीम ने जीत दर्जिक की है पंजाब के पास से टोटल आठ पॉइंट है, नेट अनेट जो इस टीम का अमाइन जीरो पॉइंट वन एट सेवन है, अब इस टीम को तीन मैच और खेलें, और पंजाब किंग को आने वेले इन तीन के तीनों मैच में जीत हासिल करने के साथ, नेट अनेट काफी बहतर तो करना होगा, सा साथ वे अस्तान पर जो टीम है ओ है रोयल चैलेंजर से बिंगलूरू फेब टू प्लेसित की कप्तानी वाले टीम रोयल चैलेंजर बिंगलूरू जो अब तक 11 मैच ही खिली है और इन 11 मैचों में से 7 मैच में हार का सामना करना बड़ा है जबकि 4 मैचों में इस टीम ने जीत चैलेंजर बिंगलूरू को जीत हासिल करने के साथ साथ बागी अधर टीमों पे पूरी तरह से निरबर रहना होगा प्ले ओफ में कॉलिफाय कर निगले रोयल चैलेंजर बिंगलूरू अपना अगला मुकाबला कर लियानी 9 मैं को पंजाब किंग के खिलाफ खेलने वाली ह और यह मुकाबला पंजाब किंग्स और रोयल चैलेंजर बिंगलूरू दोनों ही टीमों के लिए काफ़ी जादा महातपूर मुकाबला रहने वाला है जो भी टीम में मुकाबला हारेगी वो आई पिल 2024 के प्ले आफ से बाहर हो जाएगी वहीं पॉइंस टेबल में जो टीम में हार का सामना करना बड़ा है जबकि 6 मेचों में इस टीम ने जीत दर्जी की है लखनू सुपजंद के पास से टोटल 12 पॉइंट है लेकि नेट रनेट जो टीम का माइनस में काफी खरब है अब इस टीम को दो मेच और खिलें और आने वले इन दो के दोनों मेच में लख पुबदा में को देली कैपिल के खिलाव वहीं पोइंट टेबल में जो टीम पांचवे अस्तान पर है वह है रिशपफंद की कप्तानी वाली टीम देली कैपिल देली कैपिल जो अब तक 12 मैच खिली है और इन 12 मैचों में छे मैच में हार का सामना करना पड़ा है जबकि 6 म देली केपिल्स को जीता हासिल करने होगी, साथ मैं इस टीम को अपना नेटर नेट जो एक काफ़ी जादा बहतर करना होगा, प्ले ओफ में जग्याइब बनाने के लिए, वही देली केपिल्स अगला मुकाबला जो होने वाला है, वो मुकाबला खेला जाएगा, रोयल चैलें बेंगलोरी के खिलापो 12 मेको और यह मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए काफी जादा महत्पूर्ड मुकाबला रहने वाल है जबकि पोइंच टेबल में जो टीम है चौते अस्तान पर है वो है चिन्नाई सूपर किंग चिन्नाई सूपर किंग आई पील दो हजार तेस की च की काफी जादा बहतरीन है अभी इस टीम को बागी बचे तीन मैचों में से दो मैच में कम से कम और जीत हासिल करनी होगी चिन्नी सूपर किंग को प्ले ओफ में कौलिफाइ करने के लिए अगर चिन्नी सूपर किंग अपने सभी मैचों में जीत दर्जी कर लेती है तो यह जो है officially playoff में qualify कर जाएगी चन्नी सुपर किंग का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला 10 में को गुजराट टाइटन्स के खिलाफों खेला जाएगा वहीं point stable में जो team तीसरे अस्तान पर है वो है आज का match जितने वाले team sunrises हैदराबाद पैट कमिंद की कप्तानी वाले team sunrises हैदराबाद ने आज के match में काफी बहतरी इंट परदशन करके लकनू सुपरण को हरा कर point stable में तीसरे अस्तान पर पहुच चुकी है इस team ने अब तक को 12 match खेला है और इन 12 match में से 5 match में हार का सामना करना पड़ा है जबकि 7 match में stream ने जीत दर्जी की है sunrises हैदराबाद के past total 14 point है तो इस stream का जो net net है थोड़ा काफी बहतरी न हो चुका है अब इस team को 2 match और खेलें और इन 2 match में से कम से कम 1 match में और sunrises हैदराबाद को जीत हासिल करनी होगी playoff में qualify करने के लिए sunrises हैदराबाद अगर दोनों match में जीत दर्जी कर लेती है तो इस team officially playoff में qualify कर जाएगी sunrises हैदराबाद का अगला मुकाबला काफी ज़्यादा important से रहने फल है तो वही point stable में जो team तूसरे अस्तान पर है वो है राजस सान्रोयल संजु संसन की कप्तानी माले team राजस सान्रोयल जो अब तक 11 match खिली है और इन 11 match में से मातर 3 match में हार का सामना करना पड़ा है 8 match में इस team ने जीत दर्जी की है राजस सान्रोयल के पास टोटल 16 point है इस team का जो net a net a plus 0.476 है जो की काफी ज़्यादा बहतर है अब इस team को 3 match और खिले है और यह team जो है almost play-off में qualify कर लिए अब इन 3 match में से कम से कम 1 match में और यह team जीत दर्जी करती है तो officially play-off में qualify कर जागी राजस सान्रोयल का अगला मुकाबला जो खिला जागा वो मुकाबला 12 में कोच चिन नहीं सूपर कीए पोइंस टेबल में सबसे पहले अस्तान पर जो team है ओ है कोलकाता नाइट राइडर कोलकाता नाइट राइडर जो अब तक 11 match ही खिली है और इन 11 match में से सिर्फ 3 match में हार का सामना करना पड़ा है 8 match में कोलकाता नाइडर ने जीत दर्जी की है इस team के पास जहां टोटल 16 point है वही ने राइडर जो है कोलकाता नाइडर का प्लस 1.453 है जो कि सबी team हो से सबसे बहतर इस team का ने राइडर है अभी इस team को 3 match और खिले है और यह team जो है लगबग playoff में qualify कर लिए इन 3 match में से 1 match में और यह team में जीत दर्जी करती है तो यह team officially playoff में जगए बना लगी वही कोलकाता नाइडर का अगला मुकाबला जो होने वाला हो मुकाबला 11 में को मुंबई इंडन के खिला जाएगा तो दूस्तो यह रहा IPL 2024 का नया point stable जो कि 57 में मैच लखनू सुपरजंद बना संदाइस हिदराबाद के मैच के बात का है तो दूस्तो आपको क्या लगत संदाइस हिदराबाद लखनू सुपरजंद में से कौन सी हो team रहेगी जो playoff में qualify कर पाएगी comment करके आप हमें ज़रूर बताए तो दोस्तो इस चुनों बतने हैं अगर आप वीडियो पसंदाइस वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइक अंदाबाद देना थांक्यो सो मज गाइट फोर वाचिंग दिस वीडियो